दोस्तों Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट, इस वीडियो में बिल्कुल 100% फ्रेश और 100% न्यू इन्फॉर्मेशन, न्यू नॉलेज के साथ बात करेंगे। वीडियो को मिस मत कीजिएगा, वीडियो को मिस मत कीजिएगा, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यदि Loan चल रहा है यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कुछ पूछना कर। चलिए इस वीडियो में दोस्तों हंड्रेड परसेंट की गारंटी है और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्रेश और न्यू नॉलेज, न्यू इन्फॉर्मेशन जिसकी आपको जानकारी बिल्कुल भी नहीं होगी। यदि आपका Loan चल रहा है दोस्तों और Credit Card चल रहा है और CIBIL से रिलेटेड आपको असली वाली जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को ध्यान से देखेगा, क्योंकि आपसे रिक्वेस्ट है यदि इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आपको ऐसी जानकारी मिलेगी जो आपको अभी तक हो सकता है बहुत से लोग बहुत से लोगों को जानकारी नहीं, इस जानकारी का इंतज़ार कर रहे होंगे, इसके बारे में जानना चाहते होंगे आखिर क्या कुछ है। तो इसीलिए हर कोई लोग वीडियो को देख लीजिएगा और आप कहीं भी कोई भी काम करते हो तो आपको वहाँ पर बताने में सुविधा होगा। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर जो कुछ भी लिखा हुआ है यही सब है। CIBIL है, CIBIL 800 प्लस, ओनरशिप आखिर क्या चीज़ है, Moratorium पर हम बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ भी हुआ RBI वाले मैटर पे सबको पता है। लेकिन अब जो इस वीडियो में नई बात बताने वाला हूँ दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ पर बात करते देखिए सबसे पहले क्या बात होगी दोस्तों। सबसे पहले हम सभी लोग जानते ही हैं 2020 से लेके अभी तक जो सिचुएशन है, मार्च 2020 से लेके अभी तक की सिचुएशन ऐसी है जो शायद एक लग, पिछले 100 सालों में नहीं हुआ। ठीक है जी। देखिए मामला क्या है, मामला ये है दोस्तों 2020 में पहला Moratorium लगा, दूसरा भी लगा और उसके बाद तीसरा में RBI ने 6 अगस्त 2020 को रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 1.0 निकाला, फिर और फिर रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 निकाला। लेकिन ध्यान से सुनिएगा जो मैं बात बता रहा हूँ, गलती से भी मत सोच लेना क्योंकि आपको जानकारी, क्योंकि यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले मैं ज़रा आगे बढ़ने से पहले दिखा देते हैं आपको, इतनी इधर कितनी सारी पॉइंट पर बात करने वाले बात करने वाले तीन चार मिनट के अंदर फिनिश करेंगे। तो अब देखिए Moratorium और रीस्ट्रक्चरिंग RBI के रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 और RBI का जो ब्लैंकेट Moratorium 1 था, ब्लैंकेट Moratorium 2 था, उसके बाद रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 1.0 आया, उसके बाद 2.0 आया, इन सब के तहत आप लोगों को Moratorium और रीस्ट्रक्चरिंग मिला। लेकिन उसके बाद जो है दोस्तों डिफ़ॉल्ट का जो केस है बहुत ज़्यादा बढ़ गया। यदि आपका सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड Loan है तो ध्यान से देखिएगा, सिक्योर्ड वाले खास करके देखिए, अनसिक्योर्ड वाले भी देख लो और Credit Card वाले तो देख ही लो, क्योंकि इसमें पूरा जानकारी कूट कूट के है। और हमारे सभी जितने चैनल है आज उस पर सभी चैनल पर वीडियो आएगा, तो जो कुछ इधर छूटा भरा होगा वो उधर बात करेंगे, जो कहीं भी छूटा होगा सब एक दूसरे जगह बात करेंगे। चलिए सबसे पहले देखिए जी, ये फोर इंडिकेटर के बारे में आपको जाना बहुत ज़रूरी है। जब आपका Loan लेते हो, Credit Card लेते हो तो CIBIL में रिपोर्टिंग जाती ही है, ठीक है। तो क्या आपको ये चार इंडिकेटर्स के बारे में पता है जो बैंक या एनबीएफसी आपकी जो CIBIL में डाटा भेजती है? यदि आपका Loan डिफ़ॉल्ट हो गया तो कौन रिस्पॉन्सिबल है उसको पे करने का, ठीक है। यदि आपके पास के दो या दो से अधिक Credit Card है, एड ऑन कार्ड है, तो उस केस में बैंक CIBIL में क्या रिपोर्ट करती है। क्या आपका ये सारे के सारे Credit Card और Loan डिफ़ॉल्ट हो गया तो उस केस में क्या कुछ हो सकता है, ठीक है जी।
चलिए सबसे पहले बात करते हैं, यदि आपका Loan डिफ़ॉल्ट हो गया, आप नहीं पे कर पा रहे हैं और आपको उसमें सिर्फ और सिर्फ आपने अपने ही बिहाफ पर, अपने बिहाफ पर अपने लिए Loan लिया है, तो यहाँ पर देखिए उस केस में बैंक CIBIL में क्या रिपोर्ट करती है और वह उस केस में सिंगल या इंडिविजुअल रिपोर्ट करेगी, ठीक है, यानी सिर्फ आप ही रिस्पॉन्सिबल है उस Loan का पेमेंट को करने के लिए, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं यदि दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर Loan लेता है तो उस केस में क्या शो करता है, ज्वाइंट शो करेगा, ठीक है, जो भी ज्वाइंटली Loan लिया होगा। अब दूसरी बात बात कर, करते हैं दोस्तों, यदि आपके पास Credit Card है, सपोज कीजिए आपके पास एक Credit Card है, ठीक है, ये आपने इंडिविजुअली लिया है, इंडिविजुअल कैपेसिटी में लिया है, उसके बाद आपने क्या किया, अपनी वाइफ के नाम पर ले लिया, वाइफ को एक एड ऑन कार्ड दे दिया, फिर आपने एक सिस्टर को एड ऑन कार्ड दे दिया, आपने फिर ब्रदर को दे दिया, आपने मदर को दे दिया, यानी आप एक, एक मेन कार्ड से चार, तीन चार एड ऑन कार्ड आपने बनवा ली, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, जो उनका जो CIBIL है, जो जिनको आपने एड ऑन कार्ड दिया है, उसका, उसका जो डाटा शो करेगा, क्या शो करेगा, उसका ऑथोराइज्ड यूजर शो करेगा, ठीक है जी। और यानी वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है पेमेंट करने के लिए, यानी आप रिस्पॉन्सिबल हो उसका पेमेंट करने के लिए, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर ऑथोराइज्ड यूजर शो करेगा, ठीक है जी, ये बात हो गई। अब, अब दूसरी बात बात करते हैं दोस्तों गारंटर का। गारंटर भी आपको मालूम ही है, जो भी व्यक्ति आपके Loan को गारंटर, गारंटी दिया है उस, उसका जो CIBIL रिपोर्ट होगा उसका क्या शो, क्या शो करेगा, गारंटर शो करेगा, यानी उसका भी, यानी वो भी यदि जो प्रिंसिपल एप्लीकेंट है वो फेल कर जाता है Loan का EMI पे करने के लिए, तो जो गारंटर है वो रिस्पॉन्सिबल है पे करने के लिए, ठीक है। इसलिए उसका जो CIBIL रिपोर्ट होगा गारंटर का, उसका CIBIL रिपोर्ट में क्या शो करेगा, गारंटर। बाकी जो छोटा बड़ा बात है दोस्तों वो हम बात करेंगे अपने Arallywood टैग पर और Arallywood उधर भी बात करें, देख लीजिए। इसी के साथ वीडियो करते फिनिश। Thank you.